A grain merchant purchase two varieties of rice, the rice of the first kind being twice that of the second. यानी जो आपका फर्स्ट टाइप का प्राइस है उसका जो, फर्स्ट टाइप का जो राइस है उसका प्राइस ट्वाइस है सेकंड वाले से। तो यहाँ पर दो टाइप के हैं, first and second type. First वाला टाइप है उसका रेट है ट्वाइस, टू इज टू वन का रेशियो होगा। ये आपका रेशियो किसका है, रेट का रेशियो है, ठीक है। अब आगे, he sells the mixture for 28 per KG making a profit of 25% if the ratio of the first to the second is two is to three in the mixture. Means कहने का मतलब ये है टू इज टू वन का रेशियो प्राइस का था, रेट का था, उसने फर्स्ट क्वांटिटी को 2 रेशियो और सेकंड क्वांटिटी को 3 रेशियो लेकर के इसको मिक्स कर दिया और मिक्सचर को जब वो 28 रुपीज में उसने सोल्ड किया, सेल किया, तो उसको 25% गेन हुआ, प्रॉफिट हुआ। अब यहाँ पे हमको सबसे पहला काम ये करना पड़ेगा कि हमको एक्चुअली लागत वैल्यू यानी सीपी फाइंड आउट करनी है। अगर 20 पर केजी में बेचने पर इसमें प्रॉफिट ऐड है तो आपका क्या होगा, CP plus profit, CP plus profit is equal to 28 है। और सीपी आपका ऑलवेज कितना होता है, 100% प्लस प्रॉफिट कितना हुआ, 25 हुआ। ये वैल्यू परसेंट में इज इक्वल टू है 28 के। अब यहाँ पर कह सकते हो 125% इक्वल टू 28, तो आपको 100% यानी सीपी की वैल्यू निकालनी है, 28 इंटू हंड्रेड डिवाइडेड में आपके पास 125 आएगा, ये आपका 4, ये 5 हो जाता है, और 5 से इसको डिवाइड करोगे 5 5 जा 25, पॉइंट लग जाएगा, 3 बचेगा, 5 6 जा 30, तो 5.6 इंटू 4 करा दो, 4 6 जा 24, पॉइंट लगा दो, 4 5 जा 20 और कैरी का 2 22, यहाँ से आपका निकल के आएगा 100% मीन्स सीपी की वैल्यू। क्लियर हो रही बात? तो सीपी आपका कितना आ गया यहाँ पे 22.4 एक्चुअल में, ठीक है। अब 22.4 टोटल क्वांटिटी कितनी है, टोटल क्वांटिटी अगर हम देखेंगे 2 और 3 है, टोटल क्वांटिटी 3 और 2 5 इंटू अगर हम 5 करा दें, क्योंकि मिक्सचर का यहाँ पर रेट आया है, 5 इंटू 4 कराओगे तो ये कितना मिल जाएगा, 5 4 जा 20 और 5 2 जा 10 और 2 कैरी 12, 5 1 जा 5, फिर 5 2 जा 10 और कैरी का 1 1 1 2, यानी 1 1 2, एक सौ बारह रुपये होंगे इसको खरीदने के लिए। अब ध्यान से समझना, 112 रुपये आपको यहाँ पर खर्चने पड़े हैं, जो कि आपका two is to three ratio में था, ठीक है। ये क्वांटिटी थी तो 112 है। अब देखो प्राइस हमारा कैसे निकल के आएगा, टोटल जो प्राइस है 5 केजी क्वांटिटी है उसका टोटल प्राइस एक सौ बारह रुपये है। तो ये क्वांटिटी थी पहली, ये है फर्स्ट क्वांटिटी और ये है सेकेंड क्वांटिटी। अब यहाँ पर हम रेट से करेंगे मल्टीप्लाई, फर्स्ट क्वांटिटी का रेट 2 है और सेकंड का 1 है, तो 2 इंटू टू कराएँगे, टोटल कितना बनेगा 4, और इसमें हम इंटू 1 कराएँगे तो 3 वन जा, ये बनेगा 3। According to the ratio total आपका यहाँ पर कितना पैसा खर्च हो रहा है, 4 यहाँ पे 3 यहाँ पे, टोटल खर्च हो रहा है मेरे अकॉर्डिंग 7 रुपए। और अगर हम 7 is equal to one one two कर दें तो 1 रेशियो की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 1 रेशियो की वैल्यू आएगी 16। क्लियर है बात? अगर 16 1 रेशियो की वैल्यू है तो 4 वाली वैल्यू यहाँ पर कितनी हो जाएगी 64 और 3 वाली वैल्यू हो जाएगी 48। यानी कि हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि फर्स्ट वाली क्वांटिटी को खरीदने में 64 खर्च किया गया होगा पैसा और सेकेंड वाली क्वांटिटी के लिए 48। इतनी बात क्लियर है?
अगर आपको यहाँ पर रेशियो की वैल्यू पता चल ही गई है तो अगर एक रेशियो की वैल्यू आ गई तो ये ना भी निकालते तो भी नहीं, सीधा यहाँ पे आके मल्टीप्लाई कर दो। सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन और सिक्सटीन टू जा थर्टी टू। ये रेशियो किसका था? रेट का। रेट के रेशियो मैंने सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करा तो एक्चुअल रेट यहाँ पर हमको मिल जाएगा। जो फर्स्ट वाली क्वांटिटी है उसका रेट थर्टी टू होगा, सेकेंड वाली क्वांटिटी है उसका रेट सिक्सटीन होगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा? फर्स्ट।